लेकिसा वात है कोई आपदा हो प्युप्ता हो संकट हो, कोई भेद्वाव नहीं करता है वो सब पे आता है हर धर्म के लोगों पे हर जाती के लोगों में पे हर त्दि के लोगों पे oloगों पे आता है और ठिक कहा उन्होंने पी-म साहाब को बिशे स्रूप से कोई टागिट ना करे यह उनका मक्षद है यह बिल्कुल आज कि आप शिक्ता है और उन्हें जो कुछ भी कहा है चुकि हर कुछ ने कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ऐसे मौके बे मौके का दुरूपयों करना चाहते हैं इसने उन्हों को उन्होंने चिताब नहीं दिया है ऐसे लोगों को बताया भी है और सब लोग भी आपके माध्यम से यह बात कहना चाहेंगे कि बीमारी किसी वेक्ति किसी धर्म किसी जातिकारण नहीं होता है इसे लिए अनगरीब अनामीर है इस दिश्ट कौन से जब यह आपदा इस देश पे दुनिया पे आ दूसरा बड़ा आइडिया भारत का होगा देखे निश्ट तोर से भारत जो जिस्टेंग से भारत की परंपरा है और भारत के अपने स्वस्त रहने के तरीके हैं और अपने यहां कहां भी गया है कि बचाओ जो है वह बचाओ ही सबसे बड़ा सबसे बड़ा दवाई है हु पर अपने हैं कहा भी गया कि भोज़न ही भेशज है अपने हैं जो फूड सिस्टम है वही मेडिसिन सिस्टम भी रहा है तो इस हालत इन हालतों में ऐसे धंके जो पूरे बुस्दा पर विपत्ति के रुप में आये हुआ है तो भारतिय विचारधरा या भारतिय ग्यान काली जो है इनडियन कहें आयोड्योट कहें प्रैकितिक चिक्त चाह तो इन तरहों में ही रास्ता है मुझे लगता है कि प्रशामंतरी महदे को इंतमान देश-बेशाज-च्छे तौर तरीटों पे का और यं्डी म nepाणाना को हम सब लोग उन सब लोग को विशेस ट्रेनिंग के दोरा उनको सम्मान और इज़त मिलना चाहिए और उनके दोरा जो कुछ सोध हो रहा है वह सोध समाज के दुनिया के समख चलाने का काम करना चाहिए और उसकी पैकेजिंग करनी चाहिए हम लोगों निशित तोर से ऐसे त बिल्कुल ही ये खतम हो चुका है लेकिन ये पूरब के देशों में भारत में उस में अग्वा हो सकता है चीन के भी अपने तौर्टरीके है उसने कुछ बचा के रखा है बियतनाम बगर है यह जो पूरब पे के तौर तरिके इन छेत्रों में मौजूद है उसमें भारत को लीड लेना चाहिए और लीड लेगा ऐसा हमारा विश्वास है गिंग मंतराले ने राज और केंद्र साथे परदेशा बीक्रा उपरतमां में वह स्टेंडर्ड पर्देशों हैं तो जाहें को पातर कुड़ी लोगों को लेकिन लेकिन मैं बेक्तितों से अन्वाब करता हूँ ये कि आदमी संकट के काल में जब अपनों के बीच में होता है चाहे हो बिबारी का वस्था हो या कोई बिपत्ती के वस्था हो जो अपनों के बीच में होता है तो जल्दी रिकवर करता है मुझे लगता है कि जितना जल्दी हो सके ऐसे तमाम लोग जो अपने गाओं गिराम अपने अपने लोटना चाहते हैं अपने देश कहते हैं देशी के गाओं गिराम भासा में कहते हैं कि अपना देश चलो भाई तो जो कोई अपने गाओं गिराम में लोटना चाहता है अपन जी हमारे जो यूपी के मुखबंतरी हैं, ओू काफी लीड लिये उन्होंने, अपने बच्चों को नोने कोटा से बुलबा लिया, अच्छा क्या उन्होंने, और हमें भी एक बिहार की लोगों को भी, बिहार के मुखबंतरी को भी, एक मॉडल तोर पे इसे, ठीक है, लाखों मिनिस्टर ने या डिफेंस मिनिस्टर ने जो कुछ एक इस्टेंडर ऑपरेटिंग सिस्टम लागू किया है तो वह लागू अक्छर से हो और अब काफी दिन हो गया है तिंजास अपता हो गया है जो बच्चे या जो लोग या जो मजदूर हमारे बाहर परे हुए हैं उनको ब्यवस्था लाने की इस माह के अंतक अवस्थ होना चाहिए बढ़ना वह क्या होता है कि वह जो इमोशनल कनेक्ट है वह भापना तक लगाव है वह खतम हो जागा इस चिंता में कहीं मर न जाए हो सब लोग इसलिए मेरा आपके मादिम से आग रहे है को उन सब को यथा में बुलाने का बेवस्था करने चाहिए और किन सरकार को से मदद करना चाहिए लॉप डाउन के दौरान इए कुमर्स कंपरियों द्वारा गयर जनुरी सामानों की आप उटीक पदी बंदी तरहे गी एमेचे ने होमनिस्ट्री में यह जो एड़ाजी जारी की है देखिए को आर्डर दे दिया गया है। मुझे लगता है कि जन्ता को तो कुछ स्कुन मिलेगा रिलीजी मिलेगा। लेकिन साथ साथ अगर जो छोड़े बैपारी हैं जो हमारे अगल बगल के परचुन के दुकान वाले हैं इनको भी कुछ कंडिशन के साथ अगर कुछ सर्थों के साथ कर दिया जाए और मुटा मटी कुछ सर्थ तो द्याही लागू किया गया है लेकिन असपस्ट नहीं है होत कि बरे बैपारी के साथ साथ जो छोटे बैपारी हमारे हैं जो हमारे अरोस अरोस के परोस के नुकर के दुकान वाले हैं थोड़ा उनको भी सुकून मिले अगर तो बरी सुद्धा होगी उनके लिए भी और उनके उपवक्ताओं के लिए भी सुद्धा होगी लॉक्टाउन को ले करके चीदमरम ने किंद्रिय सरकार को हिर्दह बिरीन बताया है और कहा है कि गरीवों को कोई नगा बहुजन क्यों नहीं जिया जाता है यह तो विरोधी हैं विरोध करने के लिए विरोध कर रहे हैं देखे यह सचाई है हर संकट में जितनी बरी आबादी है इस देश में इतने जनसंख्या हैं और जब भी कुछ फ्री बी की बात होती है कुछ मुफ्त में बटने की बात होती है तो आप यू मानके चलें कि आधे व्यक्ति ऐसे चले आते हैं जो उस स्रेडी में आते ही नहीं और वह अपने बलिस्ट ठोलने के कारण जो है जिन अभिस्टो तक पहुंचना चाहिए वह नहीं पहुंच पाता है इसलिए कुल मिला करके सरकारी सिस्टम को पुखता करना पड़ेगा कि कैसे जो जन्यून लोग हैं जो सही लोग हैं उनके पास में राहत सा मगड़ी पहुंचे यह प्रयास करना होगा मगर विरोधी पार्टी के लोग विरोधी पक्ष के लोग तो अपनी बात विरोध में कहेंगे ही बाब जूर इसके सिमित साधन में हमारी केंदर की सरकार ने और प्रदेश की सरकार बिहार ने भी प्रयास भरपूर किया है, इमन्दाली से प्रयास किया है, कि जो रुत्मन्नों को खाथ समगडी और कैस्ट ट्रांसफर हो, जो डिरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर डीबीटी है, वह हो यह प्रयास किया है, मगर जो अधिकारी तंत्र है, जो डिलिवरी मेकनेज अब बिहार में तो खास करें कि मुख्या को काफी दिया गया है और उसके उस पटवारा हो अब अधिकारी सा भी बैमानी करें अगर तो दुर्भाग है मगर सरकार के अस्तर पे टॉप लेबल पे पूरी निस्था से और पूरी लिक प्रूफ एज्मेंट करके बेजने का प्र लावार्तियों तक लाव पहुंचे लावार्ति तक सिवा पहुंचे सामंगरी पहुंचे बोजन पहुंचे और कैस जो बेनिफिट उसका लाव मिले ये प्रयास करना होगा उसके लिए समन्वे बनाना होगा जो एलेक्टेड लोग हमारे हैं जमीन पे ओ और साथ-सा जो अ सिंग लॉक्डाउन में अपनी बेटी को कोटा से लेकर के आए हैं मामला भी विवाद बढ़ गया है चुकि दूपिस शरकार ने मीने लिया था कि जो जहां है अगर वों को लाए जाता है तो लॉक्डाउन का लंगन माना जाएगा और यह इन्हों लेकर मुझे जानकारी नहीं है लेकिन मुझे लगता है कि जब यह इंस्ट्रक्शन आया है कि कोटा से हमारे बच्चों बच्चों को नहीं लाया जागा और कोटा में ही आरेज्मेंट किया जागा ऐसा इंस्ट्रक्शन उन्होंने कल दिया है हमारे चीप मिस्टर मौदन ने और स्थाम के चिए सीम से बाचीत भी किया है और वहां सारी बेवस्था उनकी हो गई है। मुझे लगता है अगर ऐसा हुआ भी होगा तो हमारे अनिल सिंग जी जिन्यवार निता हैं उन्होंने कल के पहले की तारीक में बच्चे को लाया होगा। ऐसा मुझे लगता है कि कल के बाद से तो सीम साहब का एदम ब्लैंक इस्ट्रक्शन था कि साहब नहीं बच्चे वहीं रहेंगे अब अच्चों की बहुस्था वहीं कर दी गई है मुझे लगता है ये कल के पहले का निरने होगा जो डियम नवादा ने किया होगा और ऐसा बहुत अच्छम नहीं कहा सकता है मतल्य मुझे लगता है कि कोई गलती को ब्लंडर नहीं कहा सकता है ये पहले होगा बच्चा-बच्चा सिफका होता है लेकिन इस दंग से जो उन्होंने किया ये दोर से कल के पहले की तारीक होगी